और जैसे ही आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, आपके सामने वेरिफिकेशन ऑप्शन कुछ इस तरह से नज़र आएगा। और यहाँ पर my wallet वाले ऑप्शन में लिखा हुआ रहेगा your KYC is verified, view detail. यदि आप उस डिटेल को देखना चाहते हैं तो आप व्यू डिटेल पर क्लिक करके देख सकते हैं। जब इकोसिस्टम में ओ वेरीफाई के द्वारा वेरिफिकेशन प्रोसेस को अपडेट किया जाएगा, वेरिफिकेशन प्रोसेस को इकोसिस्टम में ऐड किया जाएगा, तो वह वेरिफिकेशन प्रोसेस का ऑप्शन इकोसिस्टम में दो जगह पर दिखाई देगा। इस वेरिफिकेशन ऑप्शन को आप इकोसिस्टम के माई प्रोफाइल में देख सकते हैं और इकोसिस्टम के my wallet में भी देख सकते हैं। तो ओ वेरीफाई ऑप्शन को देखने के लिए हमें बस माई प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ ऑप्शन नज़र आएगा। इसमें से हमें सबसे पहले नंबर वाले ऑप्शन प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा और यहाँ पर चेंज पासवर्ड और एडिट प्रोफाइल के ऊपर में वेरीफाई your KYC का ऑप्शन दिख जाएगा। वहीं जब आप इकोसिस्टम के डैशबोर्ड में my wallet वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपके सामने आपका my wallet का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और यहाँ पर लिखा हुआ आएगा your KYC verification is in process, check status. तो आपको प्रोफाइल या वॉलेट दोनों में से किसी एक जगह पर वेरिफिकेशन ऑप्शन में से किसी भी एक पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का एक पॉपअप ओपन होगा जिसमें ओ वेरीफाई से संबंधित कुछ निर्देश दिया गया है, जिसे आप यहां से स्क्रॉल करके पढ़ सकते हैं। इस निर्देश को अच्छी तरह से पढ़ने के बाद आपको एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एक्सेप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर आपको अपना फुल नेम भरना है, यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है। उसके बाद यहाँ से आपको अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर देना है। आप कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट को यहाँ से चयन करके सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आपका डॉक्यूमेंट आधार कार्ड हो सकता है, पैन कार्ड हो सकता है, वोटर कार्ड हो सकता है। जो आप डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट का नाम यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद उस डॉक्यूमेंट का फ्रंट साइड का फोटो खींच करके आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है और यहाँ पर उस डॉक्यूमेंट का बैक साइड का फोटो अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर अपलोड एंड वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके डिवाइस का कैमरा ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको अपना लाइव फोटो क्लिक करना है और वह फोटो इस तरह से क्लिक करना है जिसमें आपका सिर्फ फेस कैमरे के होल में होना चाहिए। उसके बाद कैप्चर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यदि इस समय कैप्चर वाला ऑप्शन काम नहीं करता है तो आपको अपने आँख को एक बार बंद करके खोलना है। ऐसा करने के बाद यह कैप्चर ऑप्शन काम करने लगेगा। क्योंकि यह कैमरा एआई बेस पर आधारित है जब तक इस कैमरे को ऐसा नहीं लगेगा कि जीवित इंसान का फ़ोटो क्लिक किया जा रहा है, तब तक यह कैमरा आपके फ़ोटो को क्लिक नहीं करेगा। इसलिए यहाँ पर आपको आंख बंद करके खोलना ज़रूरी है। और ऐसा करने के बाद जब आपका फ़ोटो क्लिक हो जाता है तो आपके सामने दूसरा ऑप्शन इस तरह का आएगा, जिसमें दोबारा से आपको एक फ़ोटो क्लिक करना है। आपको अपने फेस के नीचे में इस तरह से अपना डॉक्यूमेंट को रखना है, उसके बाद एक फ़ोटो क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपका फेस भी रिकॉर्ड कर लिया जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट भी रिकॉर्ड कर लिया जाएगा। उसके बाद हमारे सामने दूसरा ऑप्शन योर वेरिफिकेशन डाटा का दिखाई देगा। यहाँ पर आपको अपना full name, date of birth, ID type, ID number को चेक कर लेना है और यदि सब कुछ सही है तो आपको प्रोसेस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और यदि आपको इसमें कुछ गलत दिखाई देता है तो आपको रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और दोबारा से उसी प्रोसेस को फिर से फॉलो करना है। और यदि सब कुछ सही है तो आपको प्रोसेस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपके सामने वेरिफिकेशन स्टेटस इस तरह से दिखाई देगा, जिसमें तीनों ऑप्शन में टिक लगा हुआ दिखाई देगा। यदि तीनों ऑप्शन में टिक लगा हुआ है तो आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है। अब जब आप माई वॉलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन दिखाई देगा, your KYC is verified, view detail, और उस डिटेल को आप यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो इस तरह से आप अपने इकोसिस्टम वॉलेट का, इकोसिस्टम प्रोफाइल का वेरिफिकेशन आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं।